Hello friends, welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में मैं बना रही हूँ एक बहुत ही हेल्दी चीले की रेसिपी, जिसे आप ब्रेकफास्ट या लंच में बच्चों को भी बना के दे सकते हैं। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और रेसिपी आपको कैसी लगती है मुझे ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है एक कप sooji. इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच दही। यहाँ पे देखिए दही मैंने डाल दिया है। इसके बाद हम ऐड करें यहाँ पर पानी। पानी को हम ज़रूरत के हिसाब से लेंगे जिससे कि sooji इसमें डिप हो जाए। इस तरह से धीरे धीरे पानी को डाल के हमें sooji को डिप करके रख देना है जब तक कि हम बाकी सब्जियों की तैयारियां करेंगे। इस तरह देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और थोड़ी देर रख के इसको कवर करके साइड में रख देंगे। अब देखिए cheela बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए खूब सारी ग्रीन वेजेस और यहाँ पे मैंने लिए कुछ मेथी। यहाँ पर मैंने लिए हैं एक से दो कली लहसुन की, जो हरा लहसुन आया है अभी विंटर्स में। यहाँ पर मैंने लिए हैं एक से दो कली प्याज। इसको आप कम ज़्यादा कर सकते हैं रेसिपी में। और यहाँ पर मैंने लिए हैं कुछ मटर, आधा से कप मटर आप यूज़ कर सकते हैं। सारी चीज़ों को सबसे पहले देखिए मैंने अच्छे से यहाँ पर फाइन चॉप कर लिया है। हरा धनिया भी हम इंक्लूड करेंगे रेसिपी में। ये जो मैंने यहाँ पे मटर लिए हैं, मटर को आप एक ऐसे चॉपर से क्रश कर सकते हैं या मिक्सी में भी आप इसे थोड़ा सा क्रश कर सकते हैं। दरदरा हमें इसे बनाना है। और देखिए सारी वेजेस मैंने यहाँ पे क्रश कर ली है, अच्छे से चॉप कर ली है, आप देख सकते हैं। लहसुन, हरा प्याज, हरा धनिया है हमारा, सब कुछ यहाँ पे चॉप हो गया है। ये देखिए हमारी sooji जो सोख हो गई थी, थोड़ी थिक हो गई है। फिर से थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें और इसे थोड़ा सा हम स्मूथ कर लेंगे क्योंकि हमें इतना थिक नहीं रखना है। फटाफट से डाल दे रहे हैं हमारे क्रश किए हुए हरे मटर। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हरा प्याज, जिसको मैंने चॉप कर लिया था। ये देखिए यहाँ जो उसका वाइट वाला हिस्सा होता है मैंने वो भी डाल दिया है। यहाँ पे मैंने डाल दिया है एक कटा हुआ छोटा प्याज। इसके बाद ऐड करें हमारा कटा हुआ हरा लहसुन, जो कली थी लहसुन की, मैंने यहाँ पे इसको चॉप कर लिया था। इस तरह से डाल देंगे। अब डाल रहे हैं हमारी कटी हुई मेथी। आप कोई भी साग यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, जो भी आप बच्चों को खिलाना चाहते हैं। बहुत इजीली आप इसको चीले में डालकर खिला सकते हैं। और लास्ट में हम थोड़ा सा ऐड करेंगे हरा धनिया। इस तरह से सारी चीज़ों को डाल के अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। एक छोटा चम्मच जीरा डाल रहे हैं। लाल मिर्च आप डाल सकते हैं, ऑप्शनल है, नहीं तो हरी मिर्च का यूज़ करेंगे। स्वाद अनुसार डाल रहे हैं नमक, थोड़ा सा कसा हुआ अदरक और यहाँ पे मैंने डाली है एक छोटी कटी हुई हरी मिर्च। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक पैन मैंने गरम कर लिया है, तवा यहाँ पे गरम करके थोड़ा सा मैंने यहाँ पे ऑयल स्प्रेड कर दिया है। घी या ऑयल किसी चीज़ में बना सकते हैं आप इसे। और दो से तीन बड़े चम्मच हम चीले के डालेंगे यहाँ पर। थोड़ा सा थिक बनाएंगे हम इसे, बहुत पतला ना करें जो आप cheela बना रहे हैं। इस तरह से इसको स्प्रेड कर लेंगे अच्छे से, कवर कर के रखेंगे और कुक होने देंगे एक से दो मिनट के लिए।
तो ये देखिए cheela हमारा एक तरफ से कुक हो गया है। जैसे हल्का सा कलर चेंज होगा धीरे से हम इसे पलट लेंगे और इसी तरह दूसरी साइड से भी हम इसे कुक करने के लिए एक से दो मिनट के लिए रख देंगे। जब तक इसमें एक अच्छा सा क्रंच ना आ जाए आप इसे अच्छे से कुक करें। cheela बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाता है। साइड से थोड़ा सा ऑयल या घी आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा जो cheela है दोनों साइड से कितना अच्छा कलर आ गया है। किसी भी चटनी के साथ आप सर्व कर सकते हैं, बच्चों को बहुत इजीली टिफ़िन में बना के दे सकते हैं। इस तरह से झटपट cheela बन के तैयार है। recipe आपको कैसे लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। channel को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो के साथ।